हेलो दोस्तों, नमस्कार। santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। जितने भी मिनरल्स हैं, जो अपडेटेड डाटा आया है उसके अकॉर्डिंग हम पूरा करवा देंगे। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आपका लिया गया है इसमें हम जो नया अपडेटेड डाटा आया है उसके थ्रू करवा देंगे। और कौन सा कहाँ पाया जाता है, तांबा कहाँ पाया जाता है, ये क्वेश्चन हर बार पेपर में पूछ लिए लेता है। तो आज हम आपको पूरा डिनोट करेंगे मैप में कौन सा कहाँ पाया जाएगा माइंस, ठीक है, चाहे वो तांबा का हो, चाहे मैग्नीज का हो, चाहे कोयला का हो, सब कुछ आज कवर करेंगे। और डायरेक्ट अब जो आपका नया अपडेटेड डाटा आया है उसके थ्रू करेंगे, पुराने अपडेटेड डाटा को नहीं, जो नया 2023 में नया डाटा लॉन्च हुआ था उसके थ्रू आज हम करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन, ठीक है। जो लोग नए होंगे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक कर देंगे। आज आप पेपर हुआ था आपका एपीएस का, तो हमने जितना भी पढ़ाया था लगभग आधे से ज़्यादा क्वेश्चन ghatna chakra से आए हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ ghatna chakra आप पढ़ के जाइए। ghatna chakra बहुत ही आपके लिए रामबाण है, सब कुछ कहीं से भी पढ़ लीजिए, लेकिन पेपर आता है ghatna chakra से ही, ठीक है। तो आज जितने भी पेपर हैं हिंदी तो मैं जितना क्वेश्चन देखा, मतलब मैं पेपर एनालिसिस कर रहा था हिंदी का, तो मेरे में लगभग 90% क्वेश्चन डिक्टो फंसे हैं। मैंने वही वर्ड कई बार आपको बोला था, वही एकदम सेम टू सेम पढ़े हैं, फंस फंस गए हैं। जाके आप वीडियो देख सकते हैं, एकदम सेम टू सेम सभी कुछ फंस गए हैं, ठीक है। और GS में जितना मैंने पढ़ाया है उसमें से भी सब फंस गए हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ मैं जो पढ़ाया हूँ, मैं कह रहा हूँ ghatna chakra से ही सब फंस गए हैं, ठीक है। तो आप बिलीव करिए आपका पेपर भी ghatna chakra से ही बनेगा। तो चलिए हम देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। बताइए कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ये क्वेश्चन आपका आया था ROARO में 2013 में। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में बनेंगे। तो बताइए इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है। तो लौह अयस्क का खान कहाँ, कुद्रेमुख में। तो ये कुद्रेमुख कहाँ पे है, याद रखिएगा कुद्रेमुख कर्नाटक में है। तो कर्नाटक में कुद्रेमुख है आपका, यहाँ कर्नाटक दिख रहा है, यहाँ पे, यहीं पे आपका लौह अयस्क का खान है, ठीक है, कुद्रेमुख, ठीक है, याद रखिएगा। या ये कर्नाटक में कुद्रेमुख। मैग्नीज का, मैग्नीज का आपका मतलब ये कह रहा है मैग्नीज कोरापुट में पाया जाता है, तो गलत है ये, मैग्नीज कोरापुट में नहीं पाया जाता है, कोरापुट में बॉक्साइट पाया जाता है। आप कोरापुट पूछेंगे कोरापुट कहाँ है, कोरापुट आपका उड़ीसा में है, यहाँ कोरापुट है, तो कोरापुट आपका उड़ीसा में है। और ये मैग्नीज की खान आपकी ये यहाँ नहीं पाया जाता, यहाँ बॉक्साइट पाया जाता है। याद रखिएगा बॉक्साइट पाया जाता है, ठीक है। तांबा खेतरी में, तांबा सबको पता है, तांबा खेतरी में पाया जाता है, ठीक है। कोयला सिंगरेनी में, अब सिंगरौली मत समझिएगा, एक सिंगरौली यूपी और एमपी के बॉर्डर पे है, सिंगरौली उसको बोला जाता है। एक सिंगरेनी है, तो ये सिंगरेनी तेलंगाना में है, याद रखिएगा। ये ये सिंगरेनी जो है ये तेलंगाना में है। तो आपका कौन सा सही है इसमें? बी वाला सही है। अब देखिए यहाँ पर एक मैग्नीज का हम डाटा देख लेते हैं कि मैग्नीज में कौन सा राज्य है जो अभी डाटा के हिसाब से नंबर एक का प्रोडक्शन कर रहा है और रिजर्व भी है। मैग्नीज में अब देखते हैं कौन सा स्टेट है पहले, मध्य प्रदेश। तो मैग्नीज आ जाए तो आपका मध्य प्रदेश याद रखिएगा, ठीक है। मैग्नीज पहले नंबर पे मध्य प्रदेश है, यम से मैग्नीज, यम से मध्य प्रदेश याद रख लीजिएगा। दूसरा कौन सा है? महाराष्ट्र है, ठीक है। तो दूसरा पहला मैग्नीज में मध्य प्रदेश है, दूसरा महाराष्ट्र में। ये प्रोडक्शन में हम बता रहे हैं, प्रोडक्शन में मैंगनीज में मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, दो ही याद करिए, ज़्यादा याद मत करिए नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। इसके बाद कौन सा याद करेंगे? रिजर्व में। रिजर्व में सबसे ज़्यादा मैंगनीज कहाँ रिजर्व है? उड़ीसा में। तो रिजर्व मैंगनीज का सबसे ज़्यादा रिजर्व कहाँ पे है? उड़ीसा में, याद रखिएगा। कहाँ पे? उड़ीसा में। इसके बाद कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक में। तो याद रखिए मैंगनीज में पहले मध्य प्रदेश है, उसके बाद नीचे महाराष्ट्र आ जाएगा, रिजर्व में उड़ीसा कर्नाटक आ जाएगा, ठीक है। इतना आपको याद रहेगा, ये लेटेस्ट डाटा है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही है, कथन सही है। देखिए बीओ 2019 में आया है अभी लेटेस्ट में, तो बताइए कौन सा कथन सही है। भारत में उड़ीसा राज्य क्रोमाइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो पहले हम क्रोमाइट का डाटा देख लेते हैं, इसके बाद हम इसका इसके बारे में विचार करेंगे कौन सा है। देखिए क्रोमाइट में सबसे नंबर एक पे है उड़ीसा। उड़ीसा आपका रिजर्व में भी है, उत्पादन में भी है। तो क्रोमाइट में याद रखिएगा आपका जो उड़ीसा है आपका यही सब कुछ है, ठीक है। क्रोमाइट में उड़ीसा है, फिर मणिपुर है, फिर नागालैंड है, इधर कोई नहीं है। तो पहले कौन सा है? उड़ीसा है, दूसरा मणिपुर है, तीसरा नागालैंड है क्रोमाइट में, इस इतना याद रखिएगा। तो कह रहा है भारत में उड़ीसा राज्य क्रोमाइट का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो ये आपका सही है। क्रोमाइट आ जाए उड़ीसा नाम याद रखिएगा बस। भारत में कर्नाटक का चांदी का बृहत्तम उत्पादक है। देखिए चांदी में एक ही लोग की चांदी है, किसकी चांदी? चांदी में किसकी चांदी है? राजस्थान की चांदी है। पूरे वर्ल्ड लेवल पे किसकी चांदी है? मैक्सिको की चांदी है। तो याद रखिएगा ये जहाँ कर, ये लिखा गया है कर्नाटक है, यहाँ राजस्थान लिख दीजिए, ठीक है। हम बताते भी चल रहे हैं कौन सा है ताकि आपको थोड़ा याद भी रहे। भारत में आंध्र प्रदेश में बॉक्साइट का सबसे बड़ा भंडार है।
बॉक्साइट का सबसे बड़ा भंडार भी उड़ीसा में ही, याद रखिएगा उड़ीसा में ही बॉक्साइट का सबसे बड़ा भंडार है। तो ये यहाँ पर आंध्र प्रदेश नहीं उड़ीसा लिख दीजिए, ठीक है। इसके बाद जब मैं सही लिख देता हूँ इसके बाद पढ़िएगा, थोड़ा सा आपको नॉलेज हो जाएगा। भारत में उड़ीसा में मैग्नीज का सबसे बड़ा भंडार है। अब देखिए उत्पादक में हम क्या बोले थे, उत्पादक में उत्पादक में हम पहले मध्य प्रदेश बोले थे पहले स्थान पे, दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र बोले थे कि दूसरे स्थान पे है, ठीक है। और यहाँ पे क्या कह रहा है, भारत में उड़ीसा मैग्नीज का सबसे बड़ा भंडार है। और भंडार में किसके किसको बोले थे कि उड़ीसा आपका मैग्नीज में सबसे बड़ा भंडार है। फिर कर्नाटक आ जाता है दूसरे पे, फिर एमपी आ जाता है, ठीक है। मैंगनीज का हम बताए थे कि पहले सबसे बड़ा भंडार मैंगनीज में बार बार क्यों बताऊँ, मैंगनीज बार बार पूछा जाता है कि सबसे बड़ा भंडार कौन है, उड़ीसा है, दूसरा कर्नाटक है, तीसरा एमपी है। अगर उत्पादन में देखा जाए तो एमपी है, फिर महाराष्ट्र है। तो यहाँ पर कह रहा है भारत में उड़ीसा मैंगनीज का सबसे बड़ा भंडार है, तो ये भी सही है। तो आपका अगर प्रेजेंट टाइम का डाटा देखा जाए तो क्रोमाइट का ये भी सही है और ये भी सही है। तो आपका ए एंड डी दोनों सही होगा, ए एंड डी जो लेटेस्ट डाटा के हिसाब से दोनों सही होगा। और ये भी पूछ याद कर लीजिए, भारत में राजस्थान चांदी का बृहत्तम उत्पादक है और भारत में उड़ीसा बॉक्साइट का सबसे बड़ा भंडार है, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं, ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। ये वाला कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, नहीं पढ़िएगा तो कौन सुमेलित नहीं है। अब बताइए, तांबा चित्रदुर्ग में पाया जाता है, तो तांबा हम तो चित्रदुर्ग में पढ़े ही नहीं। चित्रदुर्ग में आपका किस लिए चित्रदुर्ग फेमस है, लौह अयस्क के लिए फेमस है। तो यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ लौह अयस्क। तो आप पूछेंगे ये चित्रदुर्ग है कहाँ, ये भी पूछ सकता है चित्रदुर्ग किस राज्य में है, तो ये कर्नाटक में है। यहाँ पे है चित्रदुर्ग, चित्रदुर्ग, तो चित्रदुर्ग आपका कर्नाटक में है, लौह अयस्क के लिए फेमस है। अब देखिए यहाँ पर ये तो गलत है, ये पहला वाला गलत हो गया, तो कौन सही नहीं है, तो आपका ये बचा, ये बचा, ये दोनों ये तो इसी दोनों में कोई होगा। अब देखिए लौह अयस्क बेल्लारी दिया गया था, हाँ लौह अयस्क बेल्लारी में पाया जाता है, ठीक है। तो लौह अयस्क कहाँ पाया जाता है आपका बेल्लारी में, ये एकदम सही है। मैग्नीज कहाँ पाया जाता है, तो मैग्नीज आपका उड़ीसा, मतलब पहले नंबर पे मैग्नीज हम क्या बताए हैं, मध्य प्रदेश बताए हैं, फिर दूसरा महाराष्ट्र बताए हैं, तो उत्पादन में, ठीक है। और आपका भंडार में उड़ीसा पहले पे है, दूसरा कर्नाटक में है भंडार में मैग्नीज का। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश उत्पादन में मैग्नीज का पहले नंबर पे है और महाराष्ट्र मैग्नीज पे दूसरे नंबर पे है। तो मैग्नीज भीलवाड़ा दिया है, राजस्थान में मैग्नीज नहीं है, तो ये भीलवाड़ा दे दिया है। भीलवाड़ा में क्या तांबा पाया जाता है, याद रखिएगा।
भीलवाड़ा में तांबा पाया जाता है, तो ये भी आपका गलत होगा। तो एक और तीन गलत हो गया। यूपी पीसीएस का सवाल था, देखिए कितना सही आ गया। बॉक्साइट काटनी में पाया जाता है, तो काटनी कहाँ है याद रखिएगा, एमपी में काटनी है, और पाया कहाँ, काटनी में पाया क्या जाता है, बॉक्साइट पाया जाता है। तो आपका ये वाला कुछ, ये वाला सही है, लौह अयस्क बेल्लारी और बॉक्साइट ये काटनी, ये भी सही है। और बेल्लारी कहाँ पाया जाता है, कहाँ है ये, मतलब ये साइड कहाँ है, तो बेल्लारी कर्नाटक में है, याद रखिएगा कर्नाटक में आपका बेल्लारी है। और चित्रदुर्ग आपका ये, ये, ये चित्रदुर्ग आपका कर्नाटक में है, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। कौन सा राज्य एबेस्टस का सर्वाधिक उत्पादक है? एबेस्टस का सर्वाधिक उत्पादक कौन सा है बताइए। तो एबेस्टस का सर्वाधिक उत्पादक कौन सा, पहले हम देख लेते हैं कौन सा राज्य एबेस्टस में पहले नंबर पे है और दूसरे नंबर पे है। अब देखिए एबेस्टस के बारे में भंडार देखते हैं, क्योंकि एबेस्टस का उत्पादन हर साल नहीं होता, किसी साल होता है किसी साल नहीं होता है। 2014-15 में हो रहा था तो उसमें मध्य वो आंध्र प्रदेश था, तो अभी हुआ नहीं है एबेस्टस का उत्पादन, ठीक है। लेकिन भंडार हम देख लेते हैं, भंडार में एबेस्टस कौन से स्थान पे कौन राज्य है, तो पहले स्थान पे एबेस्टस के याद रखिएगा कौन सा है आपका, राजस्थान। एबेस्टस पहले स्थान पे है, राजस्थान दूसरे स्थान पे कर्नाटक है। याद रखिएगा एबेस्टस पहले स्थान पे राजस्थान है, दूसरे पे कर्नाटक है, तीसरे पे आपका झारखंड है। तो एबेस्टस के मतलब आपका भंडार में देखा जाए तो राजस्थान, फिर कर्नाटक, फिर ये झारखंड। तो उत्पादक पहले होता था, जो वहाँ उत्पादक होता था एक जगह, सिर्फ एक ही जगह होता था, वो आंध्र प्रदेश में एबेस्टस का होता था। लेकिन यहाँ पे एबेस्टस दिया नहीं है, मतलब आंध्र प्रदेश दिया नहीं है। तो हम क्या रखते हैं, इसको हम भंडार के रूप में क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, ठीक है, कि भंडार सबसे ज़्यादा एबेस्टस का कहाँ पाया, मतलब पाया जाता है। तो याद रखिएगा राजस्थान में एबेस्टस का सबसे ज़्यादा भंडार पाया जाता है, ठीक है। मैग्नीज का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, याद करवा रहे हैं, रिवीजन करवा रहे हैं। मैग्नीज का उत्पादन सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में होता है, इसके बाद महाराष्ट्र में होता है। याद रखिएगा मध्य प्रदेश में और महाराष्ट्र में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। प्राकृतिक गैस गोंडवाना संस्तरों में पाई जाती है। प्रभु पर अभ्रक प्रचुर मात्रा में कोडरमा में पाया जाता है। धारवाड़ खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध है। अब देखिए ये क्वेश्चन आईएएस में भले आया है 2013 में, लेकिन ये क्वेश्चन एकदम सिंपल है। हमारा अगर एक इससे पहले वाला 20 नंबर का वीडियो देखे होंगे तो वहाँ हमने धारवाड़ और गोंडवाना के बारे में आपको डिटेल में बताया है कि धारवाड़ किसके लिए प्रसिद्ध है। ये धातुओं के लिए, धातु जो अयस्क होते हैं जैसे लोहा हुआ, तांबा हुआ, एल्युमिनियम हुआ, ये धातु अयस्क के लिए ये धारवाड़ प्रसिद्ध है। तो याद रखिएगा धातु अयस्क के लिए या अयस्क के लिए क्या प्रसिद्ध है? आपका धारवाड़ प्रसिद्ध है। गोंडवाना किसके लिए फेमस है? तो गोंडवाना याद रखिएगा कोयले के लिए प्रसिद्ध है, कोयला के लिए। और यहाँ कह रहा है प्राकृतिक गैस, कैसे प्राकृतिक गैस हो सकता है? तो ये तो गलत ही हो गया। धारवाड़ किसके लिए? धातु अयस्क के लिए, इसे यहाँ तेल कह रहा है, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। तो एक और तीन, जहाँ सही कौन सही, एक जहाँ है वो भी गलत हो गया, जहाँ तीन है वो भी गलत हो गया। अब देखिए इसमें बचे और इसमें बचे। अभ्रक प्रचुर मात्रा में कोडरमा में पाया जाता है, तो कोडरमा कहाँ है? तो हम झारखंड चलते हैं, यहाँ झारखंड में, तो यहाँ पर आपका कोडरमा है, कोडरमा, तो कोडरमा है। यहाँ पर कोडरमा में क्या पाया जाता है? अभ्रक, माइका, ठीक है। तो ये अभ्रक जिसको माइका बोलते हैं, तो इसको कोडरमा को क्या बोलते हैं? माइका सिटी ऑफ इंडिया। अगर आपसे पेपर में पूछ ले या कोई पूछ ले कि अभ्रक सिटी किसको कहते हैं या माइका सिटी ऑफ इंडिया किसको जाना जाता है, तो अभ्रक तो हम जानते हैं सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में होता है, लेकिन ये कोडरमा में बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, इस झारखंड के। तो अब अभ्रक सिटी ऑफ या माइका सिटी ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? कोडरमा को कहा जाता है। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये ये कहाँ है? अभ्रक प्रचुर मात्रा में कोडरमा में पाया जाता है, तो हाँ ये सही है, तो इसका आपका दूसरा सही हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आपको तैयार करना, चाहे आईएएस का क्वेश्चन हो चाहे पीसीएस का क्वेश्चन हो, सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। तो हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं। मैग्नीज में उत्पादन में कौन है? पहले स्थान पे मध्य प्रदेश, दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र, ठीक है, याद रखिएगा मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। और हम एबेस्टस बताए थे कहाँ भंडार सबसे ज़्यादा है एबेस्टस का? राजस्थान में, फिर कर्नाटक में, पहले राजस्थान में, फिर कर्नाटक में, फिर झारखंड में एबेस्टस का बताए थे, ठीक है। और हम क्या बताए थे? मैग्नीज का रिजर्व कहाँ है? रिजर्व अगर पूछे मैग्नीज का तो रिजर्व पहले स्थान पे उड़ीसा है, याद रखिएगा, दूसरे स्थान पे कर्नाटक है मैग्नीज का रिजर्व, और तीसरे स्थान पे एमपी है, ठीक है, याद रखिएगा। रिजर्व में पहले उड़ीसा है, मैग्नीज की बात कर रहे हैं, और दूसरे पे आपका कर्नाटक है, तीसरे पे मध्य प्रदेश है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। ऐसे हम रिविजन करते चलेंगे, आपको लास्ट तक याद ही आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे किसे आप कायांतरित चट्टानों मतलब मेटामॉर्फिक चट्टान से संबंध करेंगे, मतलब जो कौन है जो मेटामॉर्फिक मेटामॉर्फिक चट्टान होता है क्या, कायांतरित चट्टान होता है क्या, बताइए। वैसी चट्टान जो मतलब टूट के या पिघल के या किसी तरह से दूसरे में कन्वर्ट हो जाती हैं, वही कायांतरित चट्टान होती हैं, तो वो कौन सा है?
अब ये आपसे हम तो बताएं कि कोई चट्टान जब दूसरे में परिवर्तित होती है, कौन चट्टान मेनली परिवर्तित होती है, मतलब सबसे ज़्यादा लगभग कौन सी चट्टान परिवर्तित होती है, तो आग्नेय चट्टान जो होती है वो परिवर्तन होकर मेटामॉर्फिक चट्टान बनती है। तो यहाँ पे आपको पता अगर होगा कि आग्नेय चट्टान कौन है, तो गार्नेट, तांबड़ा, ये आपका आग्नेय चट्टान होता है। याद रखिएगा जो गार्नेट होता है वो आग्नेय चट्टान होता है, ये परिवर्तित होकर कायांतरित होकर आपका मेटामॉर्फिक चट्टान में बन जाती है। तो गार्नेट यहाँ पर आपका आंसर होगा। ठीक है, मैग्नीज में उत्पादन में कौन सा नंबर एक पे है, तो आपका मध्य प्रदेश, दूसरे पे महाराष्ट्र है, और आपका मतलब रिजर्व में उड़ीसा है, आपका कर्नाटक है, फिर मध्य प्रदेश है। तो आपका रिजर्व अगर पूछे तो उड़ीसा, याद रखिए यहाँ लिख देता हूँ उड़ीसा, मैग्नीज की बात कर रहा हूँ, उड़ीसा के बाद कर्नाटक है, इसके बाद आपका मध्य प्रदेश है। मैं इतनी बार लिख दूंगा कि आपको यही क्लास में ही याद करवा दूंगा। मेरा पढ़ाने का सिस्टम यही है कि आपको क्लास में ही सब कुछ कुछ याद करवा दिया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट, क्वार्ट्जाइट कायांतरित होता है, तो याद रखिएगा बलुआ पत्थर से, बलुआ पत्थर से आपका क्वार्ट्जाइट बनता है। ठीक है, पूछ लिएगा क्वार्ट्जाइट किससे बनता है, तो बलुआ मतलब किससे बनता है, बलुआ पत्थर से। अब ये पूछ सकता है कि संगमरमर किससे बनता है, ये भी पूछ सकता है, संगमरमर, मर मर, तो संगमरमर किससे बनता है, तो ये चूना पत्थर के परिवर्तन से, जो मेटामॉर्फिक चूना पत्थर का होता है, मतलब चेंज होता है तभी तो बनता है। मेटामॉर्फिक मतलब एक स्थान से, जैसे चूना है यहाँ पे, ये मान लीजिए चूना है, तो अब इसको चेंज करेंगे किस में बदलेगा, ये संगमरमर में बदल जाता है। तो अगर संगमरमर को आप तोड़ेंगे तो चूना ही निकलेगा। कभी एकदम महीन, जैसे किसी का घर बन रहा है जिसके यहाँ संगमरमर का मतलब टाइल्स वाइल्स लग रहा है, देखेंगे ढेर सारा उड़ता रहता है, गर्दा उड़ता रहता है, गर्दा मतलब धुआं उड़ता रहता है जब कटता है वो संगमरमर, तो वो चूना ही होता है, तो चूना पत्थर ही होता है। याद रखिएगा वो क्या होता है, चूना पत्थर ही होता है। तो चूना पत्थर से क्या बनता है, कायांतरित होकर संगमरमर बनता है। तो ये भी पूछ सकता है। तो क्वार्ट्जाइट किससे बनता है, बलुआ पत्थर से बनता है, चूना पत्थर संगमरमर से बनता है। और चीज़ें मैं बता देता हूँ ताकि आपको भूले ना, ठीक है। अब देखिए चलते हैं, हाँ, ये चूना पत्थर है तो चूना पत्थर से संगमरमर बनता है, ठीक है। मैग्नीज, निकेल, सीस, सीसा या जस्ता या एस्बेस्टस, अब बताइए इसमें कौन सी सूची आपका सही है, तो बताइए कौन सी सूची आपकी सही है। मैग्नीज से हम चलते हैं, तो मैग्नीज का आप याद रखिएगा सबसे ज़्यादा भंडार कहाँ पे है, तो मैग्नीज का सबसे ज़्यादा भंडार आपका उड़ीसा में है। याद रखिएगा मैग्नीज का सबसे बड़ा भंडार उड़ीसा में है, लेकिन उड़ी भंडार नहीं, आपसे पूछ सकता है उत्पादक, ठीक है, उत्पादक, तो उत्पादन में सबसे ज़्यादा कौन सा है, तो उत्पादन में आपका मध्य प्रदेश में है, दूसरे पे महाराष्ट्र है। तो आ, याद रखिएगा यहाँ पर क्या अगर कहाँ कुछ लिखा गया देखें, अयस्क वन और सूची वह राज्य जिनका खनन होता है, मतलब उत्पादन, उत्पादन पूछ रहा है। तो हम मध्य प्रदेश अभी मैग्नीज में पढ़े हैं ना, और दूसरा महाराष्ट्र पढ़े हैं, तो मैग्नीज का मध्य प्रदेश देखते हैं कहीं है। हाँ देखिए पहला ये यही है, तो ए का पहला देखिए यहाँ भी है, यहाँ भी है, ठीक है, और कहीं नहीं है। निकल कहाँ पे होता है, तो निकल का सबसे ज़्यादा ये मतलब आपका उत्पादन आपका उड़ीसा, झारखंड, नागालैंड। तो यहाँ उड़ीसा, झारखंड और इधर यहाँ निकल ये नागालैंड, ठीक है। तो उड़ीसा, झारखंड और नागालैंड में तो निकल कहाँ है, उड़ीसा दिया गया तो हम मार देंगे। सीसा कहाँ होता है, जहाँ रेत होगा वहीं सीसा होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा सीसा कहीं भी पूछे तो जहाँ रेत होगा वहीं सीसा होगा, क्योंकि रेती से सीसा बनता है। तो सीसा और जस्ता राजस्थान। अगर सिंपल ही सवाल था, आईएएस का क्वेश्चन है, सी का तीसरा, तो सी का देखिए आपका तीसरा यहाँ दिया है और यहाँ दिया है, तो मैग्नीज का हमको पता ही है, तो यही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एवेस्टस, एवेस्टस कहाँ होता है, तो आ, आ, हम कहे थे कि एवेस्टस का उत्पादक आंध्र प्रदेश में होता था, लेकिन प्रेजेंट टाइम में बंद है एवेस्टस का उत्पादक। तो याद रखिएगा एवेस्टस का आंध्र प्रदेश, याद रखिएगा एवेस्टस का आंध्र प्रदेश। तो मैग्नीज का मध्य प्रदेश, निकल का उड़ीसा, एवेस्टस का राजस्थान, ये, ये सीसा और जस्ता का राजस्थान, एवेस्टस का आंध्र प्रदेश। तो आपका इसमें कौन सा हो जाएगा, एक दो तीन चार, ये सी वाला देखिए हो जाएगा, ठीक है। कितना आईएएस का क्वेश्चन है, कितना सिंपल है, ठीक है। अब इसमें सी याद ही है तो सी तो याद ही है आपका, मैग्नीज याद ही रहता है, उत्पादक मध्य प्रदेश में, इसके बाद महाराष्ट्र में, ठीक है। तो डाटा पुराना भले है, लेकिन ये क्वेश्चन पुराना भला भले है, लेकिन मैं नया डाटा आपको दिया हूँ यहाँ पे, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में मैग्नीज का सर्वाधिक उत्पादन करता है? अब देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। मैग्नीज का हम क्या बता, अभी मैं बार बार मैग्नीज, क्योंकि मैग्नीज से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश मैग्नीज का सबसे बड़ा उत्पादक है, मध्य प्रदेश। इसके बाद महाराष्ट्र है, मैग्नीज का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? मध्य प्रदेश। इसके बाद कौन सा है आपका? महाराष्ट्र। भंडार में उड़ीसा है आपका, इसके बाद कर्नाटक आ जाएंगे, इसके बाद एमपी चले जाएंगे, तो उड़ीसा, कर्नाटक, एमपी, ठीक है, याद रहे भंडार में। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। सन 2013-14 की डाटा में कहा रहा भारत में मैग्नीज उत्पादक राज्यों में उच्च से, देखिए मैग्नीज के बारे में कितना क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैग्नीज हम जानते हैं सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है, मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश हम याद रखेंगे, मध्य प्रदेश। दूसरा क्या कौन सा होता है आपका, महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र है, तो मध्य प्रदेश के बाद महाराष्ट्र है नहीं, तो हम अपने डाटा याद रखेंगे, इसके डाटा हम नहीं देखेंगे, ठीक है। हमारा अभी क्या क्या डाटा है, तो मैग्नीज के उत्पादन में मध्य प्रदेश है, उत्पादन बोला है, महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र है, इसके बाद उड़ीसा है।
ठीक है, तो ये हमारा डाटा है। तो मध्य प्रदेश के बाद यहाँ सी ही लगा दीजिए क्या, ठीक है, क्योंकि जब ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया था तो वहाँ भी आपका सी ही आंसर लगाया गया था, तो आयोग ने सी ही आंसर है। तो हमारा भी, हम अपने डाटा के हिसाब से देख लेते हैं। या महा या मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, ये आपका तीन मतलब मैग्नीज के उत्पादक हैं, ठीक है। तो ऐसे ही आना है, ठीक है, ऐसे जाके इधर आना है। और जब वो पूछे, याद रखिए जब ये मैग्नीज के बारे में पूछे तो एक बार जब उत्पादक पूछे तो ऐसे आके ऐसे जाना है, और जब रिजर्व पूछे तो उड़ीसा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश ऐसे जाना है, ठीक है। ऐसे आके ऐसे जाना, फिर ऐसे आके थोड़ा नीचे करके ऊपर जाना है, बस कैसे भी आपको याद करना है। अब देखिए यहाँ पर मैग्नीज का तो याद ही हो गया, मैंने इतना बार बताया है, आपको याद ही हो गया, तभी मैं बताता रहता हूँ बार बार कि आपको याद हो जाए, ठीक है। मेरा और पर्पज़ नहीं होता, मेरा भी <coughs> बोलने का मन नहीं ज़्यादा करता, लेकिन मैं सोचता हूँ आपका <coughs> कुछ नंबर भला हो जाएगा, ठीक है, अगर मेरी वजह से, तो मैं समझूंगा पढ़ाना सही रहा। अब बताइए लौह अयस्क, तांबा, सोना, अभ्रक, बताइए इसमें कौन सा आपके टॉप हैं। तो अभ्रक में एक ही राजा है, कौन है? आंध्र प्रदेश। अभ्रक आ जाए तो आंध्र प्रदेश लगाइएगा, ठीक है। अगर आंध्र प्रदेश नहीं है तो कोडरमा लगा दीजिएगा, झारखंड का कोडरमा अभ्रक सिटी कहलाता है, ठीक है। अब देखिए अभ्रक, तो अभ्रक आंध्र प्रदेश से डी का चौथा, तो डी का चौथा है, देखिए 2008 में आया है यूपी पीसीएस में। ये देखिए एसडीएम बनने की तैयारी ऐसे ही होती है, ठीक है। एसडीएम आप ऐसे ही बनेंगे, ठीक है, दिमाग से लगाइए बस, आपका वहाँ पर सब क्वेश्चन सही होगा, ठीक है। तो देखिए अभ्रक आंध्र प्रदेश, ठीक है, एसडीएम की पहली सीढ़ी चढ़ गए, ये देखिए। अब इसके बाद हम देखते हैं लौह, तांबा और सोना। तो तांबा कहाँ होता है? राजस्थान में, तो तांबा राजस्थान में लगा दीजिए, तो बी का तीसरा हो गया। इसके बाद सोना कहाँ होता है? तो कोलार की खान में, कर्नाटक ने। और लौह अयस्क तो उड़ीसा में होता है, ठीक है, उड़ीसा में लौह अयस्क होता है। उड़ीसा के लौह अयस्क के बारे में हमने पुराने वीडियो में पूरा डिटेल में बताया है कौन सा उत्पादक है, एक बार यहाँ भी देख लेते हैं। लौह, जो बच्चे पुराने वीडियो नहीं देखे होंगे यहाँ देख लेते हैं। लौह अयस्क में सबसे नंबर एक पे है उड़ीसा, याद रखिएगा उड़ीसा। दूसरा कौन सा है? तो हम ऐसे आके इधर गए थे, छत्तीसगढ़। लौह अयस्क उत्पादन में सबसे ज़्यादा नंबर वन उड़ीसा है, फिर छत्तीसगढ़ है। तीसरे पे आपका कर्नाटक आ जाता है, तीसरे पे कर्नाटक आ जाता है, तो चौथे पे झारखंड आ जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा उड़ीसा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और झारखंड, ये आपका लौह अयस्क के उत्पादक हैं, ठीक है। और सीसा, अगर सीसा भी, सीसा यहाँ पे था नहीं, सीसा तो नहीं था। सोना देख लेते हैं। अब अभ्रक है तो अभ्रक देख लेते हैं। तो अभ्रक में सबसे उत्पन्न आंध्र प्रदेश है, इसके बाद ये पहले पे है, ये राजस्थान दूसरे पे है, ठीक है। ये उत्पादन में और रिजर्व में, सब कुछ में। आंध्र प्रदेश पहले में है, दूसरे पर राजस्थान। आंध्र प्रदेश रिजर्व में पहले में, दूसरे राजस्थान, ठीक है, यही याद रखिएगा अभ्रक। और पूरे वर्ल्ड में कौन है उत्पादन में? चाइना है हमारे यहाँ। और पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा कौन रखता है? भारत रखता है। किसका? अभ्रक, ठीक है। चलते हैं फिर देखते हैं दूसरा, केंद्र और खनिज। ये बताइए कहाँ, ऐसे क्वेश्चन आ जाता है तो थोड़ा सा कंफ्यूजन करता है, तो ये बताइए अच्छा क्वेश्चन है। तो ये कहाँ पे जो दिए गए हैं ये कहाँ पे आपका रिलेटेड हैं, तो बताइए ये कहाँ पर हैं। अब देखिए आप I hope बता दिए होंगे। देखिए कोरापुट पहला ही क्वेश्चन आप पूछे देखे होंगे, कोरापुट हमने बताया था किसके लिए था? बॉक्साइट के लिए था। कोरापुट बॉक्साइट के लिए था, कहाँ पे? उड़ीसा में। यहाँ पे कोरापुट था, तो कोरापुट, ठीक है। तो सी का चौथा, सी का चौथा देखते हैं, देखिए यहीं पे है। देखिए वहाँ क्वेश्चन पढ़ने का यहाँ क्या फ़ायदा हुआ, कोरापुट वहाँ पर पढ़े थे हम पहले क्वेश्चन में, आपको याद होगा। तो देखिए यहाँ पर पढ़ने का यही फ़ायदा है कि वहाँ वाला मिल गया। अब हम लगा लेते हैं ए का दूसरा माकुम, माकुम ए का दूसरा, ये माकुम है कोयले के लिए। डल्ली राजहरा, तो ये कहाँ पे है डल्ली राजहरा? ये आपका मतलब ये छत्तीसगढ़ में, याद रखिएगा छत्तीसगढ़ में है। और ये किसके लिए फेमस है? लौह अयस्क के लिए फेमस है, ठीक है। डल्ली राजहरा लौह अयस्क के लिए फेमस है, ये छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, याद रखिएगा छत्तीसगढ़ में है। अब कोरापुट तो पता ही है, माकुम कहाँ पे? माकुम ये नहीं बताया कहाँ ना, असम में है, याद रखिएगा असम में है। तो कैसे याद करेंगे? जब कोई चीज़ मालूम रहता है तो आपको आसान लगता है बताने में, ठीक है। तो ऐसे याद करिए, जब कोई चीज़ मालूम रहता है तो आसान रहता है। हो सकता है ये पूछ ले कि माकुम कहाँ पे है, तो कहाँ पे है? आसाम में है, कोयला के लिए फेमस है। चित्रदुर्ग कर्नाटक में है, तो चित्रदुर्ग किसके लिए फेमस है? मैगजीन के, मैग्नीज के लिए फेमस है, ठीक है। तो चित्रदुर्ग मैग्नीज के लिए फेमस है, कहाँ पे है? कर्नाटक में है, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए कर्नाटक, ये ये आपका चित्रदुर्ग कर्नाटक, कर्नाटक एक चीज़ में सबसे आगे है, किसमें आगे है? सोने में। सबसे ज़्यादा सोना कहाँ होता है? कर्नाटक में, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब बताइए खनिज, अब सॉरी ये वाला यहाँ आ गया है, अब याद रखिएगा ये वाला यहाँ है, ठीक है। खनिज कौन से है? तांबा, निकल, टंगस्टन। अब बताना है तांबा कहाँ होता है? झारखंड, या निकल उड़ीसा, या टंगस्टन केरल। तो मतलब इसमें बताना है कौन सा सही है। आईएएस का क्वेश्चन है, हम देखिए कितने आराम से भी करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम सब करते हैं क्या है। एक दिमाग लगाइए, ये क्वेश्चन आईएएस में भले ही आया है लेकिन ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। कैसे? अब देखिए तांबा लिखा नब्बे परसेंट से अधिक स्रोत, हम जानते हैं तांबा झार वो राजस्थान में पाया जाता है ना, तो झारखंड कहाँ से आ जाएगा? क्योंकि तांबा और चांदी राजस्थान फेमस है उसके लिए, तो यहाँ झारखंड कहाँ आ जाएगा?
तो ये देखिए पहला वाला आपका गलत ही हो जाएगा। तो पहला जहाँ पे है उसको गलत काट दीजिए, यहाँ है गलत काट दीजिए, यहाँ है गलत काट दीजिए, यहाँ है गलत काट दीजिए, आपका सिर्फ केवल दो बचा। देखिए दो वाला सही है, ठीक है। इतना सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। आपका जब और कुछ नहीं पता है आपको, लेकिन देखिए दो वाला अगर तांबा आपको पता है नब्बे परसेंट से अधिक स्रोत आपका राजस्थान में है, तो झारखंड कहाँ से आ जाएगा। देखिए सही हो गया। तो आईएएस का क्वेश्चन देखिए कितना सिंपल तरीके से हो जाता है। इसमें देखिए कौन सुमेलित नहीं है। अब इसमें कह रहा आमगुरी, आमगुरी कहाँ पे है? आमगुरी याद रखिएगा असम में है। तो असम में है, ये किसके लिए फेमस है? आप पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है, याद रखिएगा पेट्रोलियम के लिए। लांजगंज, तो लांजगढ़ है, लांजगंज नहीं गढ़ है, तो ये कहाँ है? उड़ीसा में है। लांजगढ़ उड़ीसा में है। कहाँ पे आया है ये? अच्छा पीसीएस में आया है। देखिए ये कहाँ पे है आपका? उड़ीसा में है। ये किसके लिए फेमस है? बॉक्साइट के लिए, ठीक है। रैंक लाने के लिए आपको ऐसे क्वेश्चन याद ही करना पड़ेगा। वो क्वेश्चन जैसे आप याद कर लिए, सिर्फ वही सिंपल सिंपल अगर टॉपिक पढ़ के चले जाएंगे तो आपका जो तीस नंबर तक ज्योग्राफी आता है वो कैसे करेंगे? वो सिंपल सिंपल क्वेश्चन तो सभी करके आ जाएंगे। वो आप कौन सी नदी कहाँ बह रही है ये सब सभी क्वेश्चन करके आ जाएंगे, लेकिन जो टफ क्वेश्चन है वो जो करके आएगा उसकी रैंक अच्छी जाएगी, ठीक है। कामपटी याद रखिएगा, कामपटी, कामपटी कहाँ पर है? ये महाराष्ट्र में है, ठीक है, महाराष्ट्र में है। ये किसके लिए फेमस है? कोयले के लिए प्रसिद्ध है, तो ये कोयले के लिए प्रसिद्ध है। बेल्लारी, तो बेल्लारी हम जान ही रहे थे कहाँ पे है? कर्नाटक में, पहले ही बताए थे कर्नाटक में। इस किसके लिए फेमस है? लौह अयस्क के लिए, ये एकदम सही है। तो आपका सी वाला जो है ये आपका गलत है, ठीक है। कामपटी कोयले के लिए, ला लांजगढ़ उड़ीसा में बॉक्साइट के लिए, आमगुरी पेट्रोलियम के लिए, बेल्लारी कर्नाटक लौह। बेल्लारी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कौन सुमेलित नहीं है? तो डल्ली राजहरा, अभी हम कहे थे डल्ली राजहरा याद करिए कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में। तो ये किसके लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए, एकदम सही है। आपका लिखा गया है राखा, राखा कहाँ पे है? तो याद रखिएगा राखा खान, तो झारखंड में राखा खान स्थित है। किसके लिए प्रसिद्ध है? ये तांबे के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो राखा खान किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबे के लिए, ये भी सही है, ठीक है। अब यहाँ पे नेल्लोर कह रहा है, अब कह रहा है नेल्लोर, कह रहा है नेल्लोर मैग्नीज के लिए प्रसिद्ध है। तो याद रखिएगा यहाँ मैग्नीज नहीं, तांबा और अभ्रक, ठीक है, अभ्रक का उत्पादन होता है। और नेल्लोर है कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में है। तो जब आंध्र प्रदेश होगा तो अभ्रक का उत्पादन होगा ही। तांबा और अभ्रक का उत्पादन होता है नेल्लोर में। अमरकंटक, तो अमरकंटक किस लिए प्रसिद्ध है? याद रखिएगा अमरकंटक का पहाड़ी क्षेत्र किसके लिए? बाक्साइट। तो ये बाक्साइट के लिए एकदम सही है। तो यहाँ पर आपका सी वाला गलत होगा। सबका क्षेत्र याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए, निम्न में से तांबा, सोना, लोहा और कोयले का सही क्रम है। मतलब कह रहे हैं तांबा सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, सोना कहाँ होता है, फिर लोहा, फिर कोयला। अब देखिए इसमें कौन सी, ये, ये मेरे ख्याल से एकदम सिंपल सवाल है, क्योंकि आप देख के ही बता रहे हैं, बता देंगे कि इसमें कौन सा सही है। तो कौन सा सही है? तांबा हम सब जानते हैं राजस्थान का खेतड़ी, सोना जानते हैं कोलार, इस पर मूवी भी बनी है, और कुद्रेमुख लोहा, कुद्रेमुख कर्नाटक, कुद्रेमुख लोहा के लिए प्रसिद्ध है। कोयले के लिए झरिया प्रसिद्ध है, तो याद रखिएगा कोयले के लिए झरिया है, लोहे के लिए कुद्रेमुख है, सोने के लिए कोलार है, और ये तांबे के लिए खेतड़ी है, ठीक है। तो यही आपका सही हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन था। किस राज्य में का क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है? तो जैसे आपका राजस्थान में चांदी तांबा का एकाधिकार है, वैसे ही आपका क्रोमाइट में, क्रोमाइट में सिर्फ उड़ीसा का अधिकार है। याद रखिएगा उड़ीसा का, उड़ीसा का उत्पादन में भी सबसे नंबर एक है आपका, और रिजर्व में भी है। उड़ीसा नंबर एक पे है। इसके बाद आपका आता है मणिपुर, इसके बाद नागालैंड। तो मणिपुर यहाँ है, नागालैंड तीसरे नंबर पे आता है, दूसरे पे ये आता है, पहला दूसरा तीसरा ये क्रोमाइट के हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो चलते हैं आगे देखते हैं, थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। अभी हम डल्ली राजहरा पढ़े हैं, कहाँ से पढ़े हैं? डल्ली राजहरा। तो डल्ली राजहरा किस लिए प्रसिद्ध है? ये आपका लोहे लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में है, याद रखिएगा। कोडरमा पढ़े हैं, कोडरमा, ये कोडरमा कहाँ है? झारखंड में है, झारखंड में है। इसको क्या कहा जाता है? अभ्रक सिटी कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। कोडरमा का क्या कहा जाता है? अभ्रक सिटी कहा जाता है। अंकलेश्वर हम पढ़े हैं, अंकलेश्वर कहाँ है? तो ये गुजरात है, यहीं पे है अंकलेश्वर। ये देखिए गुजरात है, यहाँ पे है अंकलेश्वर। ये किस लिए प्रसिद्ध है? खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध है। अंकलेश्वर अगर दिमाग कहीं पेपर में रहे तो उसको खनिज तेल से रिलेट कर दीजिएगा। अब बताइए ये खेतड़ी, लोहा, झरिया, तांबा और सिंहभूम कोयला, तो बताइए कौन किसका सुमेलित है? मतलब इसको ऐसे करना है। तो खेतड़ी में क्या होता है? सिंपल ही क्वेश्चन है, ज़्यादा टफ नहीं है, क्या कोई कुछ नहीं है इसमें। देखिए खेतड़ी तांबा, झरिया क्या होता है? तो कोयला होता है। सिंहभूम लोहा होता है। तो सिंहभूम, सिंहभूम कभी दिमाग में आए तो सिंह जो शेर होता है वो उसकी ताकत लोहे जैसी होती है, ऐसे याद रख लीजिए। तो सी का पहला, सी का पहला कहीं है, सी का पहला यहाँ है, यहाँ है, ये कैंसिल, ये कैंसिल, और ए का दूसरा, ए का दूसरा है यहाँ पे, हाँ यही है। और आपका तीन का बी, तीन का बी यहाँ है, तो यही आपका हो गया। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सुमेलित नहीं है। अब कह रहा है बैलाडीला मध्य प्रदेश का रहा है, कामनगुंडी कर्नाटक का रहा है, और सिंहभूम झारखंड का रहा है, मयूरभंज उड़ीसा का रहा है। तो बताइए, ये थोड़ा सा आप ये, ये आज थोड़ा सा नहीं हो पाया है, दरअसल मेरी थोड़ी सी तबीयत डाउन थी तो मैंने अपनी सिस्टर को दे दिया था उनको पीपीटी बनाने को, वो बोली थी भैया लाइए हम बना देते हैं, तो थोड़ा सा ये गर्व इसके लिए सॉरी, कई क्वेश्चन में हुआ, मैं सोचा एक ही दो क्वेश्चन में हुआ होगा थोड़ा, ठीक है। तो इसको समझ लीजिएगा, यहाँ पर डॉट है, ठीक है। तो बैलाडीला कहाँ पे है? तो बैलाडीला आपका छत्तीसगढ़ में है, तो याद रखिएगा छत्तीसगढ़ में है, तो याद छत्तीसगढ़ में आपका बैलाडीला है। कामन गुंडी कहाँ है? तो कामन गुंडी कहाँ पर है? कम, कमान गुंडी, कमान गुंडी आपका याद रखिएगा कर्नाटक में है, तो एकदम सही है। कौन सुमेलित नहीं है? तो आपका यही वाला सुमेलित नहीं था। सिंहभूम झारखंड में है, लौ के लिए फेमस है। मयूरभंज कहाँ पे है? तो मयूरभंज उड़ीसा में है, याद रखिएगा मयूरभंज उड़ीसा में है। सिंहभूम झारखंड में, सिंहभूम और कामन गुंडी याद रखिए कमान गुंडी, ठीक है, कर्नाटक में है। बैलाडीला छत्तीसगढ़ में, तो बैलाडीला याद रखिएगा छत्तीसगढ़ में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित खनिजों पर विचार कीजिए, बताइए कौन सा खनिज है? तो बेंटोनाइट, क्रोमोन, क्रोमाइट और कायनाइट, सिलीमेंटाइट। भारत में उपयुक्त में से आधिकारिक रूप से नामित प्रमुख खनिज कौन सा है? तो आईएएस ये 2020 में पूछा गया है। तो क्रोमाइट है, कायनाइट है और सिल्मेनाइट है, ये आधिकारिक रूप से खनिज है, याद रखिएगा यही है, बेंटेनाइट नहीं है। तो दो तीन चार, ठीक है, याद रखिएगा ये फैक्ट है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बालाघाट हीरे की खानों के लिए जाना जाता है। कह रहे हैं कि जो बालाघाट है वो हीरे की खान के लिए जाना जाता है, तो इसमें कौन सा आपका सही है? बाला कह रहे हैं बालाघाट हीरो के, अब बताइए बालाघाट कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। ये हीरो की खान के लिए नहीं जाना जाता है, ये जाना जाता है आपका मैग्नीज और तांबा की खान के लिए। तो याद रखिए बालाघाट जो होता है ये मैग्नीज और तांबा के लिए जाना जाता है। और मझगांव किसके लिए जाना जाता है? ये हीरे के लिए जाना जाता है, उल्टा लिख दिया था, ये हीरे के भंडार के लिए जाना जाता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो बताइए कौन सा कथन सही है? तो ना तो एक सही है ना तो दो सही है, दोनों आपका गलत है। आईएएस 2007 में आया है। तो बालाघाट मैग्नीज और तांबा के लिए जाना जाता है और आपका मझगांव हीरे के लिए जाना जाता है। मझगांव भी आपका मध्य प्रदेश में है ना, पन्ना जिले में है। आप पूछेंगे मझगांव कहाँ है? ये पन्ना जिले में है और ये हीरो की खानों के लिए जाना जाता है। ग्रेनाइट पट्टियाँ स्लेट तथा स्लेट बनाए जाते हैं। तो बताइए जो ग्रेनाइट पट्टियाँ होती हैं और स्लेट बनाए जाते हैं तो कहाँ पे बनाया जाता है? ललितपुर में, चुनार में, झांसी में या चुर्क में?
तो बताइए वीडियो पॉज करके। तो ये ललितपुर में बनाए जाते हैं, याद रखिएगा ललितपुर में, महोबा में, बांदा में ये ग्रेनाइट पाया जाता है। तो इसी ये ये कहाँ ग्रेनाइट पाया जाता है? ललितपुर में, महोबा और ग्रेनाइट वो आपका बांदा में। जब हम यूपी स्पेशल पढ़ाएंगे तो सब कुछ बताएंगे, ठीक है, पूरे डिटेल में आपको मैप के थ्रू बताएंगे, तो वो भी जल्दी वीडियो लाएंगे क्योंकि समय आपके पास कम है। भारत में हीरे की खानें कहाँ हैं? बताइए भारत में हीरे की खानें कहाँ हैं? तो इसमें सिंपल ही क्वेश्चन है, कहाँ पे? मध्य प्रदेश, पन्ना फेमस है हीरे की खान के लिए। निम्नलिखित में से हाल ही में किस हाल ही में हीरा युक्त किम्बरलाइट के बृहद भंडार पाए गए हैं? तो किम्बरलाइट के बृहद भंडार कहाँ पाए, मतलब ये आईएएस का जो वो उस पर करंट पे बेस होता है वो है। तो कहाँ पे पाए गए हैं? तो याद रखा रायपुर में, याद रखिएगा रायपुर में पाए गए हैं, ठीक है, करंट का क्वेश्चन था। तो सोनभद्र जनपद निम्नलिखित धातुओं में कौन सी पाई जाती है? तो सोनभद्र जनपद में निम्नलिखित कौन सी धातु पाई जाती है? तो याद रखिएगा, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है। तो सोनभद्र हम लिखते हैं, उसके बाद इसके कौन कौन चीज़ पाया जाता है यहाँ पे ये। तो देखिए एंडोसलाइट पाया जाता है, पायराइट पाया जाता है, डोलोमाइट पाया जाता है, इसके बाद लाइम स्टोन, ठीक है, लाइम स्टोन भी पाया जाता है, फायर क्ले, फायर क्ले भी पाया जाता है। क्या fire clay, limestone, andesite, pyrite, dolomite, ये सब पाया जाता है आपका कहाँ पे पाया जाता है? ये सोनभद्र में। लेकिन यूरेनियम नहीं पाया जाता, याद रखिएगा यूरेनियम नहीं पाया जाता। पूछेंगे यूरेनियम कहाँ पाया जाता है यूपी में? याद रखिएगा ललितपुर में। कई बार पूछा गया है कि ललित यूरेनियम कहाँ पाया जाता है, तो ललितपुर में यूरेनियम पाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। और एंडोसाइट, पायराइट, डोलोमाइट ये सब सोनभद्र में पाया जाता है, ठीक है। तो आपका कौन सा सही हो जाएगा? तो इसमें आपका दो तीन चार सही हो जाएगा। केरल के केरल के कई भागों में समुद्री तटीय बालू के पदार्थों पदार्थ में कौन से पाए जाते हैं? तो जो केरल है वहाँ पे जो समुद्र तटीय बालू में निम्नलिखित पदार्थों में कौन सा पदार्थ पाया जाता है? ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो बताइए कौन सा पदार्थ पाया जाता है? तो क्या पाया जाता है? इल्मेनाइट, याद रखिएगा इल्मेनाइट पाया जाता है। इसके बाद क्या पाया जाता है? सिल्मेनाइट, तो आपका सिल्मेनाइट पाया जाता है। इसके बाद क्या पाया जाता है? याद रखिएगा जिरकॉन भी पाया जाता है, ठीक है। तो इल्मेनाइट, जिरकॉन, सिल्मेनाइट, टंगस्टन नहीं पाया जाता है, तो बालू में टंगस्टन नहीं पाया जाएगा, तो ठीक है। तो आईएएस का क्वेश्चन है, ये कहाँ पे है आपका? एक दो तीन दो हज़ार छः में आया था, ठीक है। तो इल्मेनाइट, जिरकॉन, सिल्मेनाइट पाया जाता है केरल के खानों में। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। केरल के समुद्री तट पर कौन सा परमाणु खनिज पाया जाता है? केरल के समुद्री तट पर, तो ये इतनी बार क्वेश्चन आया है कि क्या बताएं। तो केरल के समुद्री तट पर कौन सा खनिज पाया जाता है?
अब देखिए इसमें थोड़ा सा मतलब विवादित है, क्योंकि थोरियम पाया जाता है। थोरियम में क्या होता है आपका मोनोजाइट भी होता है, यूरेनियम भी होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा आप इसमें जो माना गया वही याद रखिए, थोरियम पाया जाता है। तो केरल का जो ये तट होता है यहाँ पर थोरियम प्रसिद्ध है। थोरियम अगर आ जाए तो ये केरल का तट याद रखिएगा, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है थोरियम कहाँ पाया जाता है, केरल के तट पर। निम्नलिखित में से कौन सा खनिज केरल में बहुतायत से मिलता है? मतलब जो कौन सा खनिज है जो केरल में बहुतायत से मिलता है, ये यहाँ पे, ठीक है। तो कौन सा, तो अभी याद रखिएगा थोरियम हो या मोनोजाइट हो, कुछ भी याद रखिएगा, ठीक है। तो आपका मोनोजाइट होगा। कौन सा होगा? मोनोजाइट। देखिए 2013 में भी आया है। भारत में मोनोजाइट पाया जाता है। देखिए मोनोजाइट यहीं केरल में है, यहीं पे केरल में पाया जाता है। थोरियम है, मोनोजाइट है, कुछ भी हो आपको केरल ही लगाना है, ठीक है, केरल। भारत में थोरियम के कई को, का कोई निक्षेप नहीं है। अभी हम बता रहे हैं केरल में पाया जाता है, कहें तो कोई निक्षेप नहीं है, ये कैसा है, ठीक है, कहाँ आया है तो दिख नहीं रहा है, लेकिन आया है कहीं, ठीक है, ज़्यादा बड़ा हो गया है। केरल की मोनोजाइट बालुका में यूरेनियम होता है, ठीक है, केरल की मोनोजाइट बालुका में यूरेनियम होता है। तो अभी हम बताए थे वो थोरियम और यूरेनियम और ये मोनाजाइट थोरियम ये पाया जाता है मोनोजाइट बालुका में, ठीक है। तो ये याद रखिए, ये वाला आपका सही है। वो आगे वाले क्वेश्चन में यही तो क्वेश्चन था, यही गलत किया उसमें विवादित था। तो आपका ये वाला कौन सा थोरोनाइट, ये गलत है। थोरियम का कह रहा है कोई निक्षेप नहीं, तो ये तो यहाँ कोई केरल में ही है, तो इसका कौन सा हो जाएगा, दूसरा सही हो जाएगा। जादूगुड़ा प्रसिद्ध है, तो बात बताइए जादूगुड़ा किस लिए प्रसिद्ध है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार आया है पेपर में, ठीक है। जादूगुड़ा किस लिए प्रसिद्ध है, तो जादूगुड़ा किस लिए प्रसिद्ध है, यूरेनियम के लिए। अब पूछ सकते हैं ये जादूगुड़ा है कहाँ, तो झारखंड के कहाँ, किस झारखंड में है, याद रखिएगा। जो सिंह भूमि नहीं है, सिंह भूमि के पूर्वी साइड में, ठीक है, याद रखिएगा। जादूगुड़ा सिंहभूमि, अब देखिए ये छोटा नागपुर का पूरा पठार, यहाँ सिंहभूमि है, ठीक है, यहीं पे धारवाड़ की चट्टानें मिलती हैं, तो इसके पूर्वी भाग में यहाँ पर जादूगुड़ा है, ठीक है, यहाँ पर यूरेनियम का उत्खनन होता है, यूरेनियम जादूगुड़ा। तो या, कैसे याद करेंगे, अब देखिए जादू बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए मैं इसका ट्रिक बता रहा हूँ। अभी आप एक मतलब एक किलो क्या, आप ये थोड़ा सा याद रखिए, थोड़ा सा मिली में, मिली में आप ये मतलब एक छोटी सी, थोड़ी सी पतली सी छोटी सी कटोरी नहीं होती प्लेट, उसमें ही, वो तो मैं बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ, उसमें थोड़ा यूरेनियम लीजिए और कम से कम पूरा झारखंड का जितना कोयला है उतना, ठीक है, जितना कोयला झारखंड का पड़ा है उतना, ठीक है, वो दोनों बराबर हैं बिजली उत्पन्न करने में, ठीक है। तो ये तो जादू ही हुआ ना कि उतना पूरा बड़ा कोयला खदान और एक छोटी सी कटोरी में यूरेनियम, ठीक है, तो ये दोनों कितने आसमान, मतलब ज़मीन आसमान का उतने में अगर आप एक, एक उसमें निकला था कि अगर यूरेनियम से ये पेट्रोल डीजल मतलब ये गाड़ियों में यूरेनियम भरा जाए तो एक बार अगर यूरेनियम आप लगा देंगे उसमें, मतलब पेट्रोल डीजल में, मतलब जो गाड़ियाँ होती हैं, मोटरसाइकिल होती हैं या कार होती हैं, उसमें अगर एक बार यूरेनियम जरा, जरा सा थोड़ा सा एक चम्मच डाल दिया जाए तो जानते हैं पंद्रह करोड़ साल तक आपकी बाइक जो है चलती रहेगी बिना किसी तेल के, पंद्रह करोड़ साल, ठीक है। कितना वो है, थोड़ा सा अगर डाल, एक चम्मच डाल दीजिए, सिर्फ एक चम्मच स्पून होता उतना ही डाल दीजिए, तो कितना आ रहा है, तो जादू है, तो जादू ही है ना। तो ये यूरेनियम जादूगोड़ा में पाया जाता है, ठीक है। अब देखिए ये तो पिछला वाला था ना जादूगोड़ा यूरेनियम, अच्छा इसका तो पढ़े ही नहीं है। तुरम डी को में किस खनिज का, किस खनिज, खनिज का खनन होता है? तुरम डी, तो यूरेनियम, तो देखिए इसका यूरेनियम ही है, ठीक है, तो यूरेनियम का ही खनिज होता है, ठीक है, यूरेनियम का तुरम डी में, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट। जैसे जादूगोड़ा है वैसे ये आपका तुरम डी है। कहाँ पे है तुरम डी? ये भी आपका कहाँ पे है? ये आपका झारखंड में सिंहभूम में, तो याद रखिएगा झारखंड में सिंहभूमि में तुरम डी है, तो झारखंड सिंहभूमि में तुरम डी है। चलते हैं छत्तीसगढ़ राज्य में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज प्राकृतिक रूप से मिलते हैं? जो प्राकृतिक रूप से खनिज छत्तीसगढ़ में मिलते हैं वो कौन, मतलब कह रहे हैं छत्तीसगढ़ में कौन कौन सा खनिज पाया जाता है, यही मेनली बताया, बताना है। आईएएस में भले आया लेकिन सिंपल है। बॉक्साइट पाया जाता है, हाँ, डोलोमाइट पाया जाता है, हाँ, लौह अयस्क पाया जाता है, सिंहभूम में तो पाया जाता है, टिन भी पाया जाता है आपका। तो आपका कौन सा सही होगा? एक दो तीन चार, आपका तीनों सही होगा, एक दो तीन चार, ठीक है, याद रखिएगा। अब सोचेंगे बता दीजिए थोड़ा सा कहाँ कहाँ क्या पाया जाता है। याद रखिए बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है? अच्छा छत्तीसगढ़ में, तो छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है? आपका बलरामपुर में पाया जाता है, बीजापुर में पाया जाता है, जगदलपुर, कांकेर, यहाँ सब पाया जाता है। तो याद रखिए एक बार मैं बता दे रहा हूँ बॉक्साइट, क्योंकि बॉक्साइट इंपॉर्टेंट है, इसमें रैंक कौन सी स्टेट की कौन सी है। देखिए बॉक्साइट में रैंक देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है पूछ ले। तो बॉक्साइट के उत्पादन में, उत्पादन में थे, प्रोडक्शन में रैंक देखते हैं। पहले पे है उड़ीसा, तो पहले पे है उड़ीसा प्रोडक्शन में, यहाँ पर है आपका उड़ीसा। बॉक्साइट का बता रहे हैं, पहले पे उड़ीसा रखिएगा, दूसरे पे आप झारखंड रखिएगा, बॉक्साइट का बता रहे हैं, दूसरे पे आपका झारखंड रखेंगे, ठीक है, उड़ीसा और झारखंड। तीसरे पे आप बॉक्साइट में गुजरात को रखेंगे, ठीक है। तो याद हो गया, उड़ीसा, झारखंड और गुजरात उत्पादन में। अब देखिए रिजर्व में कौन सा है, तो रिजर्व में देखते हैं पहले स्थान पे कौन सा रखेंगे, ये इसको पेन चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो पेन ये पहले रिजर्व में, तो पहले स्थान पे उड़ीसा है, तो उड़ीसा बॉक्साइट में दोनों में स्थान है, रिजर्व में भी उत्पादन में पहले स्थान पे है। इसके बाद छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। इसके बाद आंध्र प्रदेश में है, तीसरा आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। तो ये तीन याद रखिएगा, एक दो तीन, तीन ही याद रखिए, ज़्यादा नहीं। तो उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश। तो छत्तीसगढ़ नाम आया तो बॉक्साइट, तो उसमें आपका क्वेश्चन में क्या दिया था, बॉक्साइट, तो बॉक्साइट है ही है, ठीक है, याद रखिएगा। डोलोमाइट, लौह अयस्क, टिन, ये सभी है, तो ये देखिए याद, तो बॉक्साइट का याद रखिएगा, जो आपका नीले कलर का है वो उत्पादन में पहले दूसरे पर है, तो एक बार देख लीजिए। ऐसे ही आप अपना एक पेप वो आता है आपका मैप आता है जो ब्लैंक पूरा रहता है, तो उसमें वन टू करके याद लिख लिया करिए, ठीक है, कौन सा कहाँ पे है, तो उसको बार बार आप देखेंगे या आप मोबाइल में उसको कवर पेज लगा लीजिए, ठीक है, ऐसे कर लीजिए, अपने मोबाइल में उसको लिख के कवर पेज लगा लीजिए। बार बार आप मोबाइल ऑन करेंगे, अनलॉक करेंगे तो देखेंगे तो बार बार याद हो जाएगा, ठीक है, ऐसे लिख के। तो कुछ पाने के लिए कुछ तो खोना पड़ेगा ही, ठीक है। छोटा नागपुर पठार जिस संसाधन में समृद्ध है वह है, तो बताइए छोटा नागपुर का ये पठार जिस, तो किस खनिज में है, जल विद्युत नहीं, खनिज में ही छोटा नागपुर, सिंपल ही क्वेश्चन था। अब बताइए एक बार रिवीजन कर लेते हैं, जब तक रिवीजन नहीं करना मुझे मतलब थोड़ा सा लगता है कि थोड़ा सा हो सकता आप सब भूल जाएं, फिर से बताता हूँ। फिर उत्पादन में बॉक्साइट के पहले नंबर पे ये है, इसके बाद दूसरे पे झारखंड है, तीसरे पे कौन सा है, उड़ीसा, उड़ीसा झारखंड उत्पादन में बॉक्साइट का बता रहा हूँ, गुजरात है। और अब बताइए एक बार सोचिए, एक बार आंख बंद करके सोचिए कि बॉक्साइट में पहले उड़ीसा, इसके बाद ऊपर चले जाएंगे झारखंड, इसके बाद गुजरात चले जाएंगे, ठीक है। अब सोचेंगे ये रिजर्व में कौन सा है, तो पहले क्या करेंगे, उड़ीसा रिजर्व में करेंगे, तो उड़ीसा, इसके बाद कहाँ जाएंगे, आंध्र प्रदेश जाएंगे, फिर इसके बाद कहाँ जाएंगे, वो सॉरी छत्तीसगढ़ जाएंगे, ठीक है, छत्तीसगढ़ जाएंगे, इसके बाद आंध्र प्रदेश जाएंगे, ठीक है। ये बॉक्साइट का मैं बता रहा हूँ क्योंकि बॉक्स ये नया डाटा है। अब देखिए ये शायद वही क्वेश्चन है, आ गया है। अब देखिए ये सिंपल ही क्वेश्चन है, तांबा सबसे ज़्यादा कहाँ पाया, ये राजस्थान में, तो झारखंड दिया गया है, तो ये एक कट गया, एक यहाँ भी, एक यहाँ भी, एक यहाँ। कितना सिंपल क्वेश्चन था। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, तो बताइए 2021 में आया है। मैग्नीज बैलाडीला का रहा है, बॉक्साइट लोहरदगा का रहा, लोहा कोडरमा का रहा, अभ्रक तलचर का रहा है।
तो बैलाडीला किस लिए प्रसिद्ध है बताइए? बैलाडीला आपका लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। कैसे याद करेंगे? अब देखिए बैल लिखा गया है, यहाँ पर बैल लिखा गया है, और बैल का शरीर मैग्नीज जैसे होगा कि लोहे जैसा होगा? तो कभी मैग्नीज वैग्नीज जैसे तो होगा नहीं, लोहे ही जैसा होगा। तो बैल का शरीर कैसे होगा? लोहे जैसा होना, बैला डीला। तो बैल का शरीर किससे होगा? लोहे जैसा होगा। तो यहाँ पर लौह होगा, लौह अयस्क। जैसे आप जादू गौड़ा याद किए थे, जादू है उसमें, ये यूरेनियम में जादू गौड़ा, वैसे ही बैलाडीला बैल का जो शरीर होता है लौह जैसे होता है। अब बताइए यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित है? बाक्साइट। तो बाक्साइट का भंडार कहाँ पे है? लोहरदगा में। तो ये आपका सही है, याद रखिएगा लोहरदगा में। लोहरदगा कहाँ है? झारखंड में। झारखंड में लोहरदगा है। लो कोडरमा, हम को, कोडरमा के क्या बोले? अभ्रक सिटी बोले थे। कहाँ पे? झारखंड में। तो यहाँ झारखंड में कोडरमा अभ्रक सिटी है ना, तो ये लोहा कहाँ आ गया? तो ये अभ्रक हो जाएगा। अब ये अभ्रक कहाँ लिखा गया है? ये अभ्रक तलचर लिखा गया है। तो तलचर में कोयला पाया जाता है, याद रखिएगा यहाँ कोयला पाया जाता है। तलचर यहाँ पे है उड़ीसा में, तो तलचर में कोयला पाया जाता है, याद रखिएगा। मुकुम, मुकुम किस लिए? डल्ली राजहरा, कोरापुट, चित्रदुर्ग। अब देखिए ये कोरापुट कहाँ पाया जाता है? तो कोरापुट आपका ये उड़ीसा में है, ठीक है। और कोरापुट किसके लिए बताए थे? बाक्साइट के लिए। तो कोरापुट बाक्साइट का सी का चौथा, सी का चौथा एक ही है। अब इसके बाद देखिए एक, एक का दूसरा कह रहा है, तो एक अब मुकुम कोयले के लिए प्रसिद्ध है, तो याद रखिए मुकुम कोयले। डल्ली राजहरा छत्तीसगढ़ में है, किसके लिए? लौह अयस्क के लिए है, तो ये लौह अयस्क हो जाएगा, ठीक है। चित्रदुर्ग किसके लिए प्रसिद्ध है? तो मैग्नीज के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो बी वाला आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, केरल के कई भागों में समुद्र तटीय बालू पदार्थ पाए जाते हैं, ये कौन से हैं? तो शायद वही फिर आया इल्मेनाइट, जिरकॉन, सिल्मेनाइट, ठीक है, याद रखिएगा कौन सा सही हो जाएगा आपका, चौथा छोड़ दीजिए, ठीक है। तो एक दो तीन हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन तो आपसे वैसे पूछा नहीं जाएगा आपसे, क्यों? क्योंकि ये आर एस में आया है, ये वहाँ के मतलब जो ज़िले हैं वहाँ से, मतलब जो खाद्यान्न है जैसे अपने यहाँ दिया कुछ है वैसे वहाँ दिया, तो ऐसे देख लीजिए। जिप्सम के लिए क्या हो वहाँ फेमस है? जिप्सम के लिए जामसर फेमस है, याद रखिएगा जिप्सम के लिए जामसर, ठीक है। और इसके बाद तांबे के लिए कौन सा फेमस है? खोदरीबा, तांबे के लिए खोदरीबा। राब राक फेस फास्फेट, तो राक फेस फास्फेट किसके लिए फेमस है? तो याद रखिएगा ये पहले के लिए जामर कोटड़ा सीसा और जस्ता किसके लिए फेमस है? तो याद रखिएगा रामपुर अगूचा, तो सीसा और जस्ता रामपुर अगूचा। अब यहाँ पर हम आपको क्या बताना चाहते हैं कि आप याद रखिएगा कि सी ये जिप्सम में कौन नंबर एक पर है, ठीक है। तो जिप्सम में नई डाटा के अनुसार कौन नंबर एक पर है? तो जिप्सम में याद रखिएगा जिप्सम, तो जिप्सम में पहले राजस्थान है, पहले स्थान पे राजस्थान है, दूसरे पे गुजरात है। तो जिप्सम में कौन सा पहले स्थान पे? राजस्थान है, दूसरे पे गुजरात है, याद रखिएगा। और ये प्रोडक्शन में बता रहा हूँ। इसके बाद आपका रिजर्व में पहले स्थान पे, रिजर्व में भी यही है, रिजर्व में दूसरे स्थान पे जम्मू एंड कश्मीर है जिप्सम में, तीसरे पे तमिलनाडु है। तो ये आपसे पूछ सकता है जिप्सम में नंबर एक पे कौन है, तो याद आंख बंद करिए, सोचिए कि जिप्सम में प्रोडक्शन में राजस्थान, उसके नीचे आ जाइए गुजरात, ख़त्म। इसके बाद आप याद करिए कि रिजर्व में तो यहाँ राजस्थान भी, यहाँ भी पहले होता है, इसके बाद ऊपर जाएंगे एकदम, इसके बाद एकदम नीचे जाएंगे, तो राजस्थान घूम के एकदम ऊपर चले जाएंगे जिप्सम में, फिर एकदम नीचे आ जाएंगे, ठीक है, ऊपर जाएंगे एकदम तीसरे पे आ जाएगा तमिलनाडु। जिप्सम, ये याद रख लीजिएगा, ठीक है। आँख बंद करके एक बार अपने आप में सोच लीजिए, इसके बाद वीडियो आगे देखिए, ठीक है, याद हो जाएगा। सुमेलित कीजिए, बताइए कौन सा सुमेलित है। खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? ये क्वेश्चन तो शायद आया ही था। तो खेतड़ी किसके लिए? तांबा के लिए प्रसिद्ध है। झरिया कोयले के लिए प्रसिद्ध, सिंहभूम लोहे के लिए प्रसिद्ध है। तो चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे आप मिला लीजिएगा कौन सा किसका सही है, ठीक है, इसका एक बार किए हैं। अब बताइए हीरा, लौह अयस्क, बॉक्साइट, कोयला, सिंपल एकदम सवाल है। तो अब आपको पता होगा हीरा, तो हीरा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो हीरा पन्ना, पन्ना हीरा, तो ए का दूसरा, ए का देखिए दूसरा एक, एकदम सिंपल, एम पी पी सी एस वाले एकदम बच्चा वाला क्वेश्चन दे दिए हैं, ठीक है। इसके बाद आपका बॉक्साइट याद रखिएगा, लौह, अब अब सब कुछ बता ही देते हैं कौन कहाँ पे फेमस है। तो लौह अयस्क बस्तर दुर्ग जिला, ठीक है, याद रखिएगा बस्तर दुर्ग जिला। इसके बाद सी का, सी का आपका तीसरा है, तो ये बॉक्साइट सरगुजा मांडला थाना बालाघाट, याद रखिएगा बॉक्साइट बालाघाट बिलासपुर, ठीक है। बिलासपुर बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है बिलासपुर बॉक्साइट के लिए। कोयला है बिलासपुर, रायगढ़, सोरदा, छिंदवाड़ा, ठीक है, याद रखिए। ये मतलब जैसे राजस्थान वाला दिया था वैसे ये वाला दे दिया गया है। कोयला, तांबा, लौह अयस्क, चांदी, तो बताइए कौन सा था? तांबा हमको पता ही रहता है खेतड़ी में, तो बी का तीसरा, तो बी का तीसरा। कुछ कुछ चीज़ें आपको रट लीजिए, देखिए पूरा नहीं रटना है। देखिए इस, इस चैप्टर को पढ़ने का एक ही तरीका है, क्योंकि इतना आप ज़्यादा याद नहीं कर सकते, क्योंकि ह्यूमन भी माइंड एक सीमित है, ठीक है। ये नहीं कि मतलब सब कुछ आपको दिमाग में रख दिया जाए।
कुछ मेन चीज़ें याद रख लीजिए, उसके थ्रू आप जो ऑप्शन आएगा उसको एलिमिनेट कर दीजिएगा। हाँ, लेकिन जो चीज़ें याद रखिए वो हमेशा मतलब याद ही रखिए। जैसे आप या डाटा को याद करना हो, जैसे मैग्नीज का डाटा याद कर लीजिए, जिप्सम का डाटा याद कर लीजिए, बॉक्साइट का डाटा याद कर लीजिए, कोयले का, लौह अयस्क का, ये मेन मेन डाटा याद हो जाएगा तो आपका एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे तांबा का एकदम पता ही रहना चाहिए आपको, हंड्रेड परसेंट, ये नहीं कि नाइन्टी नाइन परसेंट पता रहना चाहिए, हंड्रेड परसेंट तांबा का खेतड़ी। अब बी का कहाँ पे तीसरा, अब देखिए ये कहीं भी आए तो आपका हो जाता है। ऐसे ही कुछ चीज़ें जब याद रखेंगे तो एलिमिनेशन में सही रहता है, ऐसे नहीं एलिमिनेशन होता कि कुछ याद नहीं है तब भी एलिमिनेट कर देंगे, ठीक है, तो आपका ये सही हो जाएगा। अब ये बताइए तांबा, गैस प्लांट, एल्युमिनियम, पेट्रोलियम, ये सब कहाँ पे है, तो ये बताइए। अब देखिए यहाँ क्या पता है तांबा खेतड़ी, यहाँ भी पता है तांबा खेतड़ी, तो खेतड़ी लगा दीजिए, तांबा खेतड़ी, तो एक आपका चौथा, तो एक का चौथा देखिए यहाँ पर है, यहाँ पर कम से कम फिफ्टी फिफ्टी में तो आ गए आप। अब देखिए गैस प्लांट, गैस प्लांट कहाँ पे, औरैया, हम सबको पता है गैस प्लांट औरैया में है। एल्युमिनियम, एल्युमिनियम छत्तीसगढ़ यहाँ पे है, याद रखिए कोरबा, ये कोरबा यहीं पे है छत्तीसगढ़ में, और यहीं पर है, है आपका एल्युमिनियम संयंत्र। पेट्रोलियम कहाँ पे है, तो कोच्चि में है, ठीक है, याद रखिएगा पेट्रोलियम आपका कोच्चि में है, ठीक है। तो आपका कौन सा हो जाएगा, ए का पता है, बी का दूसरा, बी का दूसरा कहीं है, हाँ बी का दूसरा यही है, ठीक है, तो यही आपका सही हो जाएगा। ठीक, कितना सिंपल क्वेश्चन था, कुछ चीज़ें आपको, आपको याद है तो हो ही जाएगा। सोनभद्र जनपद में निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी पाई जाती है, तो सोनभद्र में कौन सी धातु है, शायद ये भी आया था, इंडोसाइट, डोलोमाइट, पायराइट, ठीक है। तो इसमें कौन सा आपका पहला वाला हटा दीजिए और से दो तीन चार। अब देखिए ये, ये क्वेश्चन, ठीक है, यूरेनियम केंद्र और राज्य, तो बताइए ये कहाँ पर हैं, यूरेनियम केंद्र और राज्य, ये मतलब मिलान करना है। तो अच्छा क्वेश्चन है, यूपीपीसीएस में आया है, तो चलते हैं मिलाते हैं। ऐसे जब टफ क्वेश्चन बनाना रहेगा मतलब उनको, तब ऐसे ही क्वेश्चन देंगे। अगर ये सब क्वेश्चन आप कर लेते हैं तब आपका अच्छा रैंक आएगा, ठीक है, कोई भी हो। अब देखिए दमाई साइत, दमाई साइत कहाँ है, तो याद रखिएगा दमाई साइत तो ये आपका मेघालय में है। लंबापुर, लंबापुर कहाँ पर है, तो लंबा आंध्र प्रदेश, इतना लंबाई में इतने बड़ा है, कितना बड़ा है, बहुत बड़ा है ना, तो लंबापुर आंध्र प्रदेश। लंबापुर याद रखिएगा, लंबाई आंध्र प्रदेश की कितनी है, बहुत बड़ी है। ऐसे देखिए पूरा ये पूर्वी साइड तो आधा इसी का है, तो लंबापुर आंध्र प्रदेश। रोहेल कहाँ पे है, रोहेल राजस्थान में है। और गोगी कहाँ पे है, तो गोगी आपका कर्नाटक में है।
इतना क्वेश्चन बावन ही क्वेश्चन था, मैं चाहता तो आपको पच्चीस मिनट में करवा देता, लेकिन उसको करवाने का मतलब क्या, अगर वैसे ही पढ़ना है तो आप घटना चक्र बुक उठा लीजिए, पढ़ लीजिए, ठीक है। ऐसा पढ़िए कि आपको याद ही हो जाए, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा रट लीजिएगा, इसमें कोई मैं, वो क्या ट्रिक बताएं उसमें। पलामू, हजारीबाग, खेतड़ी और क्योंझर। अब जैसे जो कुछ आपको पता है वो लगा दीजिए। देखिए खेतड़ी पता है तो खेतड़ी किसके लिए है, तांबे के लिए, याद रखिएगा। सी का पहला, तो सी का कहीं पहला है। अब देखिए यहाँ आ गया, यहाँ आ गया, आपका दो एलिमिनेट होगा। इसीलिए मैं कहता हूँ कुछ चीज़ें आप रट लीजिए। खेतड़ी आपका कहाँ आ गया, ये आपका तांबा आ गया। अब देखिए पलामू कहाँ आएगा, पलामू, तो पलामू कहाँ है, बॉक्साइट का भंडार होता है पलामू का, तो पलामू का बॉक्साइट भंडार। सी का चौथा याद रखिए, इसमें विवादित है, ठीक है, विवादित है, इसको हम अपने हिसाब से देखेंगे, ऐसे नहीं। तो पलामू आपका बॉक्साइट के लिए फेमस है। हजारीबाग, तो हजारीबाग में अभ्रक का भंडार है, तो याद रखिएगा हजारीबाग में अभ्रक का भंडार है। जो डाटा गवर्नमेंट दिए हैं उसके हिसाब से। क्योंझर, अब बचा क्योंझर, तो क्योंझर आपका किसके लिए हो जाएगा, क्योंझर आपका मैग्नीज के लिए है। क्योंझर कहाँ है, ये मैग्नीज के, क्योंझर उड़ीसा में है, ठीक है। उड़ीसा में से क्योंझर किसके लिए फेमस है, आपका मैग्नीज के लिए, ठीक है। आपका इतना तो आपका सही होगा। आपको देखिए कौन सा मिल रहा है, तो ए का चौथा, ए का आपका चौथा, तो ए का चौथा कहीं है, यहाँ है। फिर हजारीबाग बी का तीसरा, बी का तीसरा यहाँ है। खेतड़ी, ये खेतड़ी के तांबा, तो खेतड़ी के लिए तांबा होना चाहिए ना, तो खेतड़ी के लिए दो दिया गया है मैग्नीज। खेतड़ी के लिए तांबा हम सब पढ़ते ही आए हैं, क्योंझर मैग्नीज, तो ठीक है। ये आपका, ये देखिए, ये इस, ये जो आपका ये गलत क्वेश्चन था तभी नहीं एलिमिनेट हुआ, यहाँ फिफ्टी फिफ्टी हुआ, नहीं तो ये हो ही जाता, ठीक है। तो ये आपका ये पहला वाला सही होगा, ठीक है। इसमें देख लीजिए, वैसे भी खेतड़ी तांबा के लिए प्रसिद्ध है, तो सी का दूसरा खेतड़ी आप हमेशा पढ़े होंगे कि खेतड़ी, ये देखिए कहाँ अभी पीछे ही सब पढ़ रहे थे, खेतड़ी किसके लिए, तांबे के लिए प्रसिद्ध है। तो खेतड़ी जब तांबे के लिए प्रसिद्ध है तो कोई दूसरा कैसे आ सकता है, ठीक है। तो आपका ये पूरा आपका पहला ही वाला सही है, ठीक है। इसमें विवादित था, ठीक है, स्टार लगा था आपके घटना चक्र में, स्टार रहता ना वही। अब देखिए यहाँ पर कोयला, तांबा, खनि, मैग्नीज और भूरा कोयला, तो बताइए कहाँ कौन पाया जाता है। तो कोयला आपका कहाँ पाया जाता है, गिरिडीह में, याद रखिएगा गिरिडीह। गिरिडीह कहाँ होगा, ये झारखंड में होगा, तो झारखंड होगा, ठीक है, झारखंड में गिरिडीह है। तांबा कहाँ पाया जाता है बताइए, तांबा, तो तांबा राजस्थान में पाया जाता है, तो अलवर ही दिया है, अलवर, हाँ अलवर, तो तांबा राजस्थान में दिया है। इसके बाद आपका मैग्नीज कहाँ पाया जाता है, तो मैग्नीज आपका धारवाड़ में पाया जाएगा। तो मैंगनीज धारवाड़ में पाया जाएगा, तो ये कर्नाटक में है, कर्नाटक धारवाड़, ठीक है। भूरा कोयला लिग्नाइट, तो लिग्नाइट हमेशा आपका तमिलनाडु में पाया जाएगा। तो तमिलनाडु, तो देखिए ये वाला क्वेश्चन तो सिंपल ही था, जैसे आपको भूरा कोयला लिग्नाइट दिया है तो आपको पता है, हमने पुराने वीडियो में नेवेला बताए थे, सबसे ज़्यादा यहाँ नेवेला पाया जाता है। पुराने वीडियो जाइए देखिए, वहाँ पर सब कुछ दिया गया है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया गया है, वो आप देख सकते हैं। अब देखिए भूरा कोयला, तो भूरा कोयला कहाँ है? तो भूरा कोयला आपका ये जा लिग्नाइट है ना, तो ये लिग्नाइट झारखंडम, तो कोंडम नाम ऐसे ही याद रखा, साउथ का नाम है तो आपको वैसे ही लगा दीजिएगा। डी का दूसरा, तो डी का दूसरा हो गया, ठीक है। तो ए का पहला, ए का पहला तांबा अलवर, बी का तीसरा, तो बी का तीसरा, तो सी वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है, सी वाला सही हो जाएगा, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, गुरु महिसानी तलचर जादूगुड़ा जावर, तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये ये सब लव एस के क्षेत्र याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जाता है। तो गुरु महिसानी, तो गुरु महिसानी किसके लिए? लोहे के लिए फेमस है। तो याद रखिएगा जो गुरु होता है वो हम सबको पीट पीट के क्या करता है, सही करता है ना, मतलब जैसे आप जिसको गुरु मानते होंगे वो आप सबको क्या करता है, पीट पीट के सब लोहा ही पीटा जाता है। तो लोह गुरु महिसानी लोहा। तलचर, तलचर हमने बताया था किसके लिए, कोयले के लिए फेमस है, तो तलचर कोयले के लिए फेमस है। जादूगुड़ा, तो जादू यूरेनियम में ही जादू होता, थोड़ा सा यूरेनियम डालिए पूरा ज़िंदगी रोशनी लेते रहिए, तो यूरेनियम, तो जादूगुड़ा। जावर, तो जावर आपका सीसा के लिए फेमस है, तो याद रखिए जावर सीसा के लिए फेमस है। अब तो ए का गुरु लोहा, ए का तीसरा, ए का तीसरा यहाँ, यहाँ तलचर कोयला, बी का चौथा, ये देखिए यहाँ जादूगुड़ा, जादूगुड़ा तो आपको याद है, सी का दूसरा, सी का दूसरा देखिए एक ही जहाँ हम जादू का अगर ट्रिक आपको याद है तो अगर आपको जादूगुड़ा याद है तो देखिए दूसरा आपका सी का पूरा याद है। एक जादूगुड़ा का ट्रिक याद कर लीजिए, कोई ना कोई ट्रिक आप याद कर लीजिए, आपको एलिमिनेशन करने में आसान रहेगा। जादूगुड़ा याद कर लीजिए, खेतड़ी याद कर लीजिए, गुरु महिसानी याद कर लीजिए ट्रिक, ठीक है, सब नहीं याद करना है। अब देखिए वही क्वेश्चन है, ठीक है, एक बार हम फिर देख लेते हैं। गुरु महिसानी, गुरु लोहे के समान, तलचीर, या वही है क्या, ये देखिए पीसीएस 2012 में आया है, ये देखिए मैं सोचा वही क्वेश्चन है, पीसीएस 2012 में आया है, ro aro 2016 में आया है, ठीक है। देखिए वही क्वेश्चन रिपीट किया है, 12 वाला क्वेश्चन 16 में रिपीट किया है। तलचिर तो कोयला के लिए, जादूगुड़ा यूरेनियम के लिए, जावर जस्ता के लिए, ठीक है। यहाँ जावर क्या दिया था, सीसा के लिए, तो सीसा जस्ता वहीं होता है, ठीक है, तो याद रखिएगा।
तो देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो आपका कौन सा सही होगा, ए का तीसरा, ए का तीसरा तलचीर, बी का चौथा, ए का तीसरा, बी का चौथा, ए सी वाला इसका भी होगा, ठीक है। तो अब जो कहते हैं रिपीट नहीं होता, क्या नहीं रिपीट, देखिए क्यों नहीं रिपीट हुआ, देखिए यहाँ पर देखिए 2016 में, 2010 में, इसीलिए मैं करवाता हूँ आपको। चूना पत्थर, कॉपर, बॉक्साइट, मैग्नीज। अब देखिए चूना पत्थर किसके लिए प्रसिद्ध, मतलब पैमाने पर उपयोग किया जाता है, तो चूना पत्थर सीमेंट में ही प्रयोग किया जाता है ना, तो ए का चूना पत्थर सीमेंट हो जाएगा, ठीक है। और <coughs> ए का पहला, ए का पहला कहीं दिया गया, हाँ देखिए आर ओ आर ओ 2021 में क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो आर ओ आर ओ 2021 का क्वेश्चन कितना सिंपल है। चूना पत्थर ये, ये देखिए एक ही है। तो जो लोग कहते हैं बहुत सर ये पेपर कैसे निकलेगा, सिर्फ आप पढ़िए पेपर तो निकल ही जाएगा, सिर्फ आप मेहनत से पढ़िए बस। तो अब आप तो कर ही लेंगे। अब देखिए कॉपर के लिए बिजली बनाया जाता है, फैन में कॉपर नहीं, आप फैन खरीदने जाते हैं तो कहते हैं एल्युमिनियम का वो चाहिए कॉपर वाला, वो जो अंदर घूमता है कि कॉपर वाला, तो कॉपर वाला महंगा आता है फैन, तो वो बिजली में। बॉक्साइट हवाई जहाज़ में, ठीक है, बॉक्साइट एल्युमिनियम जो होता है हवाई जहाज़ तो एल्युमिनियम का ही बना होता है ना। और मैग्नीज इस्पात, ठीक है, मैग्नीज इस्पात, मैग्नीज के उत्पादन में पहले स्थान पे कौन है, मध्य प्रदेश, दूसरे में महाराष्ट्र। बस इतना ही आज के लिए, बस इतना ही। अगर आपको पसंद आएगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। अगर कोई सजेशन देना होगा कि आप ऐसा सुधार कीजिए तो वो भी दे दीजिएगा, मैं आपका सजेशन अपने तहे मतलब अपने स्वागत करूंगा उसका, ठीक है। तो हमको पता चलेगा क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब प्लीज़ ये वीडियो शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों में, अपने बता दीजिए यहाँ पे I S P C S के क्वेश्चन करवाए जाते हैं, ठीक है। तो धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।